Hello, this is Areesh Ishtiaq again and welcome to the second episode of Basic On-Page SEO Video Series. इस वीडियो में हम बात करेंगे Meta Titles और Meta Descriptions के बारे में। Meta Titles और Meta Descriptions क्या होते हैं और आपकी Onpage SEO Optimization में ये किस तरह से हेल्पफुल होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Meta Titles के बारे में। मेटा टाइटल बेसिकली किसी भी पेज के ऊपर दिया गया एक HTML title tag होता है जो बेसिकली पेज के टाइटल को डिफाइन करता है। टाइटल मीन्स पेज का नाम या पेज की इंफॉर्मेशन बुनियादी तौर पर है किस बारे में। HTML code के अंदर पेज के टाइटल को डिफाइन करने का तरीका कुछ इस तरह से होता है, यानी इसके आगे और पीछे title beginning and title closing का टैग लगा होता है। अमूमन ब्राउजर के ऊपर HTML title tags यहाँ पे शो होता है, लेकिन सर्च इंजन्स जैसे गूगल और बिंग इस टाइटल टैग को सर्च रिजल्ट्स जनरेट करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं अपनी वेबसाइट का होम पेज विजिट करूं और उसके HTML source code को देखूं तो मुझे मेरा मेटा टाइटल टैग कुछ इस तरह से दिखाई देगा, और अगर मैं अपने ब्राउज़र के टॉप पे जाके होवर करूं तो यही टाइटल टैग मुझे ब्राउज़र के टॉप पे भी नज़र आएगा। और इसके साथ साथ ही अगर मैं गूगल सर्च रिजल्ट के ऊपर देखूँ तो सेम टाइटल टैग मुझे यहाँ भी नज़र आएगा। तो इससे हमें ये पता लग गया कि गूगल और दूसरे सर्च इंजन्स इस टाइटल टैग को सर्च रिजल्ट जनरेट करने के लिए यूज़ करते हैं। Now SEO experts इस टाइटल को लिखते वक्त इसमें अपने प्राइमरी कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे गूगल के क्रॉलर को इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि उनके पेज का डिस्कशन बेसिकली है किस बारे में। सेम इसी तरह से जैसे मैंने यहाँ पे अपने टाइटल टैग में किया हुआ है। अब टाइटल टैग्स को अब टाइटल टैग को ऑप्टिमाइज करते वक्त आपने चंद चीज़ों का ख्याल रखना होता है। नंबर वन, आपके टाइटल टैग की लेंथ 60 कैरेक्टर्स विद स्पेसेस से लंबी ना हो। अगर ऐसा होता है तो आपका पेज टाइटल सर्च इंजन्स के ऊपर जो है वो आधा नज़र आएगा और आधा छुप जाएगा। नंबर टू, अपने टाइटल टैग्स के अंदर प्राइमरी और सेकेंडरी कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना। फॉर एग्जांपल, मेरी साइट के इस पेज का जो टॉपिक है वो SEO Pakistan है, और अगर मैं इस पेज का टाइटल टैग देखूं तो इसमें पहला वर्ड जो है वो मेरा प्राइमरी कीवर्ड जो कि SEO Pakistan है। उसके बाद अगर आप आगे चलें तो दूसरा कीवर्ड जो मेरा सेकेंडरी कीवर्ड है वो SEO service Pakistan है, और लास्ट में इसी के आगे मैंने अपना ब्रांड नेम Areesh Ishtiaq जो कि मेरी वेबसाइट का नाम है मैंने वो लिखा हुआ है। अच्छा, यहाँ पे ब्रांड नेम इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता। अगर आपके पास स्पेस है तो आप ब्रांड नेम यूज़ करें, अगर आपके पास स्पेस नहीं है तो आप ब्रांड नेम को स्किप कर सकते हैं। लेकिन SEO purpose के लिए प्राइमरी और सेकेंडरी कीवर्ड्स का टाइटल के अंदर इस्तेमाल करना बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर तीन, टाइटल्स के अंदर मॉडिफायर्स का या पावर वर्ड्स का इस्तेमाल करना। क्योंकि ये टाइटल जो है वो सर्च इंजन पे यूज़र को नज़र आता है, तो आपने इसमें कुछ ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल करने होते हैं जो यूज़र की अटेंशन ग्रैब करें। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपने टाइटल में यहाँ पे रिजल्ट ओरिएंटेड का वर्ड इस्तेमाल किया है। कोई भी यूज़र अगर आके मेरे टाइटल टैग को देखेगा और इसमें रिजल्ट ओरिएंटेड का वर्ड उसको नज़र आएगा, that means कि वर्ड उसकी अटेंशन ग्रैब करेगा और वो पहले मेरे पेज पे क्लिक करना प्रेफर करेगा। अब कुछ बात करते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन के बारे में। मेटा डिस्क्रिप्शन का बेसिकली SEO के लिए कोई बेनिफिट नहीं है, लेकिन स्टिल मेटा डिस्क्रिप्शन जो है वो आपके पेज के बारे में एक कंसाइज इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, तो इसका प्रॉपरली लिखना और इसको वेब पेज के ऊपर अपडेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसको लिखते वक्त आपने इस बात का ख्याल करना है कि आपकी मेटा डिस्क्रिप्शन जो है वो 156 कैरेक्टर्स विद स्पेसेस के अंदर अंदर हो। अगर आप अपने पेज की मेटा डिस्क्रिप्शन को स्किप करते हैं तो गूगल और दूसरे सर्च इंजन जो है वो आपके पेज से कोई भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेके उसकी मेटा डिस्क्रिप्शन खुद जनरेट कर देंगे और इस ग्लिच को अवॉइड करने के लिए आपने अपनी मेटा डिस्क्रिप्शन को अपने पेजेस के ऊपर अपडेट ज़रूर करना है। होप कि मेटा टाइटल और मेटा डिस्क्रिप्शन के बारे में आपका कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अगर आपने Onpage SEO के बारे में मज़ीद जानना है तो इस वीडियो सीरीज़ को पूरा देखिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। This is Areesh Ishtiaq signing off. अल्लाह हाफिज़।